Hey hi everyone, welcome back to my channel meenu's life. कैसे हैं आप सब बताइएगा। मैं बहुत बढ़िया हूँ। बहुत ठंड है हमारे यहाँ, बारिश तेज़ हवा बहुत है। आप लोगों के यहाँ कैसे है बताइएगा। friends, ये वीडियो sitara के सपोर्ट में ही है और reaction वीडियो है और sitara के सपोर्ट में है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने कमेंट्स, कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय भी ज़रूर बताइएगा मुझे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कल फिर मैं, मुझे ऐसे तो मैं क्या बोलूँ, मैंने इसके चैनल को तो not not recommended में डाल रखा है, तो मुझे तो इसके वीडियोस दिखते नहीं हैं। तो फिर मुझे एक फ्रेंड ने, जो हमारे यूट्यूबर ही फ्रेंड है, उन्होंने भेजा इस बजारिया का वीडियो लिंक कि आप देखिए, इंस्टा पर मुझे देखा कि देखिए आपने, आप देखिए किस तरह से ये वीडियो बना रहा है और किस तरह से गंदी बातें बोल रहा है, ठीक है। तो बात इसने की थी sitara के जो ब्रदर है ना बाबर, उनके लिए इसने बात शुरू की थी, ठीक। बात उसने शुरू की थी कि शायद sitara के ब्रदर बाबर, उन्होंने प-, बाबर जो हैं उन्होंने पहले भी इसे बोला था कि वो चाहें तो, अ, कॉपीराइट दे सकते हैं, मगर नहीं दे रहे हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि चलो सब अपना अपना कमा रहे हैं, अपना अपना खा रहे हैं। फिर इन्होंने बोला कि शायद कल उनके, उनका वीडियो मैंने नहीं देखा है, इस बजरिए ने जो बोला है वही मैं बोल रही हूँ कि गैरत जागी है कि, अ, उनके sitara के हस्बैंड को घोंचू बुलाता है बोल के। तो सच में तू बदतमीज़ तो है ही बजरिया, किस तरह से बाजार लगा कर बैठता है, तुझे शर्म तो आती नहीं है। तू बदतमीज़ तो बहुत घटिया इंसान है, तू गैरत बेगैरत तो तू है ही, तू अपने आप को कैसे छोटा भाई बोल सकता है sitara का? कोई छोटा भाई इस तरह की गंदगी करता है क्या? इस तरह की गंदी बातें बोलता है क्या? हम्म? तेरे जैसा घटिया आदमी किसी का भाई कहलाने के लायक नहीं है। तेरे जैसे घटिया आदमी का भाई जो, जो तेरे जैसा घटिया आदमी जिस मतलब जिस अपने आप को किसी का भाई बोलता है तो शर्म आनी चाहिए तुझे, वो कभी भी तुझे अपना भाई बोलेगी नहीं। बात ये है कि इस आदमी को जितनी जलन मची हुई है ना, ये उसलिए बात कर रहा है। बाबर के वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा, बाबर के वीडियो को देखकर ये बोल रहा है कि तुम्हें शर्म नहीं आ रही थी जब दो दिन पहले तुम्हारी बहन अपने हस्बैंड के सुहाग रात को लाइव कर रही थी। सबसे पहली बात तो ये सुहाग रात तो थी नहीं, ठीक है। पहली बात वो गए थे उसकी खाला के यहाँ, कौसर के खाला के यहाँ, कौसर के खाला के यहाँ रूम अलग दिया गया था साजिद और कौसर को। ये सब कुछ ये सबको तो पता ही है वीडियो में, ठीक। सुहागरात लाइव का मतलब क्या था? सुहागरात लाइव से तेरा मतलब क्या था? वो क्या लाइव दिखा रही थी, क्या बोल रही थी, तो ये बता। तो इतनी गंदगी पर आ गया है, इतनी गंदगी पर आ रहा है, दिन पे दिन इतना गिरता जा रहा है, तो इतना गंदा होता जा रहा है। और एक आदमी हो के एक औरत को इतनी गंदी गंदी बातें बोल रहा है। तेरा जो बिहेवियर है ना, तेरी बातों का जो बिहेवियर है, जो तेरा अग्रेशन लेवल है, एक दिन तुझे पागल खाने पहुंचा कर छोड़ेगा, एकदम आराम से तुझे पागल खाने पहुंचा कर छोड़ेगा, ठीक है। और जो तू ये बोल रहा है कि इस्लाम को वो बदनाम कर रही है, लोग तुझे रो रो के मैसेज करते हैं, रोज़ रो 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 के वॉइस मैसेज करते हैं कि लोग इस्लाम को, कौन गाली दे रहा है इस्लाम को, ज़रा ये बता दो। हम सपोर्टर्स हैं, हम लोग sitara को सपोर्ट करते हैं, पर हमने तो कभी भी इस्लाम के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोला, ना हमने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोला। हेटर तो तुम लोग हो, तो तुम लोगों ने भी नहीं बोला है, हेटर्स ने भी नहीं बोला है, ना किसी सपोर्टर ने, ना किसी हेटर ने, किसी लिए भी ना इस्लाम के ख़िलाफ़ कुछ बोला है, ना पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ बोला है।
फिर तू कैसे बोल सकता है कि लोग इस्लाम को गाली दे रहे हैं, पाकिस्तान को गाली दे रहे हैं? कैसे बोल सकता है? किस हद तक तू गिर, गिरता जा रहा है तो पहले ये देख। हम्म? इस्लाम को बदनाम कर रही है, बदनाम कर रही है, ऐसा क्या कर दिया उसने जो इस्लाम को बदनाम कर रही है? और सबसे बड़ा इल्ज़ाम जो तूने ये लगाया है सितारा पर कि वो गैर मर्दों के साथ जाकर मिल रही है, गैर मर्दों के साथ जाकर मिल रही है। कितना तू नीच और घटिया इंसान है, तू कितना नीच और घटिया इंसान है। गैर मर्दों के साथ जो मिल रही है, कोई उसे बेटी मान रहा है, कोई उसे भाई बहन मान रहा है, तो जाकर उससे मिल रही है वो। और वो अकेले में नहीं मिल रही है, वो अपने पति, अपने ससुर, अपने बच्चों, अपने परिवार के सामने मिल रही है, आंगन में खड़ी होकर बीचों बीच सबसे मिल रही है। तो उसमें उसने क्या गलत कर दिया ऑन कैमरा, और वो सब कुछ पब्लिकली दिखा भी रही है, तो उसमें उसने ऐसा क्या इस्लाम को बदनाम कर दिया जो तू ये बता? गैर मर्दों से मिल रही, गैर मर्दों से मिल रही है, तुझसे नहीं मिली ना, तेरी सबसे बड़ी तकलीफ़ तो वही है। सबसे बड़ा तकलीफ़ तो तुझे वही है कि तू भीख मांग रहा था, गिड़गिड़ा रहा था कि मुझसे मिल लो, मुझे आने दो, मैं मिलूँगा, और लेकिन वो तु, उसने तुझे भाव भी नहीं दिया, टक्के के भाव नहीं पूछा, कुत्ते के बराबर नहीं पूछा, इसलिए तू तिलमिलाया हुआ है, बौखलाया हुआ है। तुझे शर्म नाम की चीज़ नहीं है ना, बेशर्म, तू कितनी गंदी बातें बोल रहा है। ऐसे तो इस्लाम में ये भी बोलते हैं कि सोशल मीडिया पर नहीं आना चाहिए, फिर तू क्यों अपनी बीवी बीवी को लेकर बैठ जाता है? अगर वो गलत कर रही तो तू कौन सा सही है? तू पहले ये बता, अगर वो गलत कर रही है तो तू कौन सा सही है? क्या इस्लाम में कहीं लिखा है इस तरह से कि किसी औरत की इज्ज़त को इस तरह से उछाले एक मर्द बैठकर? नहीं लिखा होगा, मैंने नहीं पढ़ा है इस्लाम के बारे में, मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानती हूँ, मैंने नहीं पढ़ा है, लेकिन फिर भी मैं ऐसा बोल सकती हूँ दावे के साथ कि नहीं लिखा होगा ऐसा, क्योंकि दुनिया के किसी भी धर्म में, किसी भी धर्म में किसी भी औरत को बेइज्जत करने का हक किसी भी मर्द को नहीं दिया गया है। पर तुम लोग करते हो, तुम जैसे घटिया लोग जिस तरह से बैठ के सोशल मीडिया पर एक औरत को बेइज्जत कर रहे हो, उसे रुला रहे हो, तुम लोगों को शर्म नहीं आती है? इल्ज़ाम पे इल्ज़ाम, तुम इस हद तक गिर गए हो, इस हद तक गिर गए हो कि तुम अब ये बोलने आ गए हो कि वो गैर मर्दों से मिल रही है, यानी कि उसका कैरेक्टर ख़राब है, उसके कैरेक्टर पर उंगली उठा रहे हो। अरे तू पहले खुद का कैरेक्टर देख, खुद का कैरेक्टर देख, खुद के बारे में तू देख, तुझे शर्म नहीं आ रही है? तूने अपने बारे में तूने बहुत बोला, मैंने दूसरी शादी की, ये की, वो की, दिखाया तूने? नहीं दिखाया। उसने तो तेरे मुंह पे तमाचे पे तमाचे, तमाचे पे तमाचे मारते गई ना, वो हर चीज़ लाकर सामने रखती गई। सच्ची थी तब तो ला रही थी ना, झूठी होती तब तो ला के रख नहीं पाती। लेकिन तूने आज तक कुछ नहीं रखा क्योंकि तू झूठा है, तू झूठा है। समझ में आया? सबसे पहले ना, अगर अपने घर में बरकत चाहिए ना, निकम्मे इंसान, जॉबलेस, तेरे पास तो कोई जॉब है नहीं, निकम्मा, तो तू सबसे पहले एक काम कर, औरतों की इज्जत करना शुरू कर। और तेरे साथ वो तेरी मेंढकी जो बैठकर हंस रही है ना कि किसी के कैरेक्टर पर कीचड़ कीचड़ उछाला जाता है, तो भूलना मत, तुम लोगों के साथ भी यही होगा, तुम लोगों के साथ भी यही होगा। और तुम लोगों पर मैंने ये भी सुना है, आयान शम्मी ने अपने वीडियो में बता रही थी शम्मी कि बाबर ने बोला है कि वो केस करेंगे हेटर्स पे। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप मेरे वीडियो देखते हैं तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ख़ासतौर से इस आदमी पे तो ज़रूर केस करिए, ज़रूर।
इतना बेशर्म आदमी है, इसने बेबो आंटी के लिए इतना गंदा बोला, सितारा के लिए आज तक इतना गंदा बोल रहा है। हाँ, जो भी जा रहा है उसे अपनी या तो बेटी बनाकर जा रहा है या तो बहन बनाकर जा रहा है, इज्जत देने जा रहा है उसे, इज्जत देने, इज्जत के साथ जाकर उससे मिलते हैं लोग, जो कि तुझे हजम नहीं हो रही है। तुझे लोग आके गालियाँ देते हैं, लोग उसे खोज खोज कर जाकर दूर दूर इतनी ठंड में भी जाकर उससे मिल रहे हैं, उतनी उसे इतनी इज्जत दे रहे हैं जो तुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। और तुझे ज़िंदगी में कभी मिलेगी भी नहीं, तुझे ज़िंदगी में वो इज्जत कभी मिलेगी भी नहीं। क्यों मिलेगी? तो उस लायक नहीं है, उस लायक तो बिल्कुल नहीं है कि तुझे वो इज्जत मिले, तू डिज़र्व नहीं करता है। तो जिस तरह से उसके कैरेक्टर पर उंगली उठा रहा है, जिस तरह से उसके बारे में गंदी घटिया बातें बोल रहा है, यह जो ये जो तूने बोला है ना कि सुहागरात लाइफ, इसमें तूने कौसर की भी इज्जत उछाली है। तुझे शर्म नहीं है? हम औरतें होकर हम लोग इतनी गंदी बातें नहीं बोल सकते जितना तू बोल रहा है। किसी भी हेटर लेडी ने भी इतनी गंदी बातें नहीं बोली है जितना तू बोल रहा है, जिस तरह से तू बोल रहा है। तू इतना बड़ा नीच इंसान है, इतना बड़ा नीच इंसान है कि तेरी नीचता की सारी हदें पार होती जा रही हैं। तेरा जो तेरी जो हरकतें हैं ना, तुझे पागल खाने तक पहुंचा के मानेंगी। तेरा जो अग्रेशन दिखता है, तेरा जो ये दिखता है, तू पागल खाने जाकर मानेगा। और वो जो तेरी मेंढकी बैठकर बोलती है ना बगल में, हाँ नौकर, हाँ नौकर, तो तू क्या है, तू क्या है, तू ये बता, तू क्या गुलाम है तेरे पति की? जितना वो बोलता है, जितने इशारे मारता है, बस उतनी आवाज़ तेरे मुंह से निकलती है, वरना गूंगी की तरह बैठती रहती है, गूंगी बैठी रहती है तू। अपना comment सेक्शन एक बार चेक कर, चेक कर। इतनी मतलब लोगों ने तुझे तेरी आईना दिखाया है सच्चाई क्या कि तुम लोग कितने घटिया हो, कितने नीच हो तुम लोग दोनों मियाँ बीवी, कितने नीच हो, कितने थर्ड क्लास के हो तुम लोग, तुम लोगों की परवरिश कितनी गंदी है। उस पर भी तुम बैठ बैठ कर बैठ बैठ कर डिलीट करते रहते हो comment को। लिखा हुआ है, बहुत से लोगों ने लिखा हुआ है कि comment डिलीट हो रहे हैं, comment डिलीट हो रहे हैं, ये बैठ कर comment डिलीट कर रहा है। शर्म नहीं आती ना तुम लोगों को? कितनी गालियाँ सुनोगे, कितनी बददुआएं लोगे लोगों की? हाँ, और लोग बददुआ दे या ना दे, पर जिसका दिल तुम दुखा रहे हो वो तो देगी ही देगी। उसका दिल, वो तो कुछ नहीं बोल रहे ना, चुप है ना, पर उसके जो आंसू निकल रहे होंगे या जो उसे अंदर से तकलीफ़ हो रही होगी वो ऊपर वाला देख रहा होगा और वो ज़रूर बताएगा। हम्म, इस्लाम को बदनाम कर रही है, पाकिस्तान का नाम ख़राब कर रही है, ऐसा उसने क्या कर दिया, ऐसा उसने क्या कर दिया जिससे इस्लाम का नाम ख़राब हुआ, पाकिस्तान का नाम ख़राब हुआ? ऐसा उसने क्या किया? अच्छे खासे तुम लोगों के जैसे पहनावे ओढ़े पहना पहनावे हैं, अच्छे खासे वो कपड़े पहने रहती है, उसका पूरा तन ढका हुआ रहता है, मन भी उसका साफ़ है, सब कुछ है, फिर ऐसा उसने क्या किया है? ऐसा उसने क्या किया है? कौन से गैर मर्द को बुलाकर वो जाकर अकेले में मिल रही थी जो तुम लोगों ने रंगों हाथ रंगे हाथ पकड़ लिया है और बकवास कर रहे हो बैठ के? वो अपने परिवार के बीच में, अपने हस्बैंड, अपने ससुर, अपने पूरे परिवार के बीच में बुलाती है, किसी को भी बुलाती है तो। इस तुम्हें तुम्हें क्या तुम्हें क्या वो कराची नहीं बुला सकती थी सबको, पर वो जब अपने गांव गई है तो अपने पूरे परिवार के बीच में उसने सबको बुलाया है।
इतनी जलन मची हुई है। अपनी सोच को बदल ले तू, अपनी सोच को बदल ले तू, वह मा-, मानसिक रूप से बीमार हो जाएगा तू, मानसिक रूप से तू बीमार हो जाएगा। तेरे दिमाग में जो एनी टाइम sitara sitara चल रही है ना, तू बीमार हो जाएगा मानसिक रूप से, समझा? एनी टाइम ना विश्वास हो ना मेरी बात का, जा किसी काउंसलर से जाके मिल, वो तुझे बताएंगे कि मैंने जो बोला है वो कितना सही बोला है। friends, इस पर मैं बोलने लगूंगी तो और भी ज़्यादा मैं बोलती जाऊंगी, और भी ज़्यादा बोलती जाऊंगी, क्योंकि मुझे सच में बहुत गुस्सा आया हुआ है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye. और <laughs> वीडियो अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को <laughs> सो कर उठी हूँ मैं, सो कर, इसलिए ऐसा फेस दिख रहा है मेरा, और शाम हो गई है। तो <laughs> चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं, बाय।